नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। अभी के टाइम में गाजर मार्केट में बहुत ही अच्छे मिल रहे हैं, लेकिन किस तरह का गाजर आपको खरीदना है ये जानिए। इसमें येलो पार्ट ज़्यादा है, ये मीठे नहीं होते हैं। गाजर के पीछे येलो पार्ट है, यदि कम हो तो वो अच्छा होता है और ज़्यादा पार्ट वाला गाजर अच्छा नहीं होता है, जिसमें येलो ज़्यादा होता है वो मीठे नहीं होते हैं। देखिए ये कम है, इसका मतलब ये गाजर मीठा वाला है। गाजर खरीदने वक्त लाल गाजर टाइट और कम वाइट और येलो पार्ट वाला लें, जिससे आप कोई भी रेसिपी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा, स्पेशली हलवा। आप ऐसे गाजर सलाद में भी खा सकते हैं। इन सभी गाजर को अच्छी तरह से धो लें और इसे छील लें। हम जब कभी भी गाजर का हलवा बनाते हैं तो उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम आता है उसे ग्रेट करना। ऐसे आपके पास फूड प्रोसेसर हो तो उसे आप ग्रेट कर सकते हैं। यदि इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो तो, नहीं तो मिनी चॉपर से आप इसे कट कर सकते हैं। उसी का सोल्यूशन लेकर के आई हूँ। मैं इसे कुकर में उबालूंगी, इसे लंबा लंबा कट कर ले, जिससे ठंड के दिनों में ठंडे ठंडे गाजर को ग्रेट करना नहीं होगा। और यकीन मानिए इस प्रोसेस से जब कभी भी आप गाजर का हलवा बनाएंगे तो आपको मार्केट जैसा ही टेस्ट लगेगा और फटाफट बन भी जाएगा। ये मेथड टाइम सेवर भी है। इस तरह से मैंने कट करके रखा है। इसे बनाने के लिए बड़े कुकर का इस्तेमाल करें। सबसे पहले कुकर को गरम करें। श्रद्धा अनुसार इसमें घी डालें। इसे मेल्ट कर लें। अब गाजर के टुकड़े को इनमें भून लें। मीडियम फ्लेम करके दो तीन मिनट इन्हें भूनें, जिससे टेस्ट इन्हांस होता है। बड़े गाजर के टुकड़े को जब हम भूनते हैं तो कुकर का हैंडल पकड़ करके ही चलाएं, जिससे आसानी होता है चलाने में। अब इस स्टेज में एक कप दूध डालें। अब कम भी दूध डाल करके इसे बॉईल कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह से मिला लें और ढक्कन लगा करके एक सीटी दें। मैंने हाई फ्लेम पर एक सीटी दिया है। देखिए बॉईल हो गया है। एक बार चम्मच की मदद से इसे मैश करें। अब पोटैटो मैशर से अच्छी तरह से इसे मैश कर सकते हैं। देखिए ग्रेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी ना। आप इसे लोहे की कढ़ाई में दूध डाल करके भी भून सकते हैं। श्रद्धा अनुसार इसमें आप दूध डालें। थ्री फोर्थ लीटर मैंने दूध लिया है। मलाई डालना ऑप्शनल है। और इसे मिला लें और इसे हाई फ्लेम करके गाढ़ा करें। लगभग थ्री फोर्थ कप इसमें चीनी डालें या टेस्ट के हिसाब से डालें। आप इस स्टेज में भी खा सकते हैं खीर जैसा। देखिए दूध सूख गया है।
इस वक्त भी आप थोड़ा सा घी डाल करके और भी भून सकते हैं। हलवा बनके तैयार हो गया है। अब इसमें ड्राई फ्रूट्स डालें। मैंने काजू, किशमिश और बादाम को क्रश करके डाला है, थोड़ी सी इलायची का पाउडर। आप ड्राई फ्रूट्स को भून करके भी डाल सकते हैं, कट करके। अब इसे सर्व करेंगे। सर्व करने वक्त ऊपर से ड्राई फ्रूट्स डाल दें और थोड़ा सा घी डाल दें। गर्मा गर्म सर्व करें। और भी टेस्टी बनाना हो तो कुकर में जब हम लास्ट में हलवा बना लेते हैं तो थोड़ा सा घी और मलाई डाल करके अच्छी तरह से इसे भूनें, तब भी बहुत ही टेस्ट अच्छा लगता है। आप चाहें तो खोआ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हम गाजर को मैश कर लेते हैं तब खोआ डालें, तब भी टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। लेकिन यकीन मानिए इस प्रोसेस से मैंने बनाया है तो बहुत ही अच्छा बना है और फटाफट भी बन गया है। आप ट्रेडिशनल तरीके को भी बनाना भूल जाएँगे जब इस मेथड से आप बनाएँगे तब, क्योंकि उसमें टाइम भी काफ़ी लगता है और घंटों किचन में खड़े होना पड़ता है। और भी तरीके का गाजर का हलवा मैंने बनाया है, उसका भी लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, प्लीज़ चेक कर ले। और हाँ, जाते जाते आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना भी ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care and thanks for watching.